नमस्कार, Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आर्मी स्कूल्स के अंदर या AWES के अंदर जो टीचर्स की वैकेंसी है उसके बारे में आज बात करेंगे। हर साल हजारों टीचर्स जो हैं वो चेंज हो जाते हैं, किन्हीं किन्हीं कारणों से दूसरी जगह दूसरे केवीएस में, एनवीएस में, डीएसएसबी में या कहीं और ज्वाइन कर जाते हैं और यहाँ वैकेंसी हर साल हजारों की संख्या में होती है। तो आपके लिए PRT, TGT, PGT सभी लेवल के इसमें वैकेंसी आती हैं। पहले स्क्रीनिंग होता है, फिर जितनी वैकेंसी जिस स्कूल में होती है उसके हिसाब से ज्वाइनिंग होती है। तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर है और हम ऑल ओवर इंडिया के अंदर, चाहे आपका केवीएस का एग्जाम हो, चाहे आपका एनवीएस का एग्जाम हो, चाहे आपका डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम हो, सभी के लिए नोट्स प्रोवाइड करवाते हैं। आप कोरियर से eight double four seven four one zero one zero eight पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके मंगवा सकते हैं। अब बात करते हैं क्या-क्या जानकारी इसके अंदर आपके लिए अवेलेबल है। There are 130 Army School, Public School APS located in various cantonment and military station across India. ये कहता है कि पूरे भारत के अंदर 136 आर्मी पब्लिक स्कूल हैं जो या तो आर्मी अथॉरिटी के द्वारा या फिर सीबीएसई के द्वारा आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी के थ्रू चलाए जाते हैं। इनकी लिस्ट आपको एनेक्सर वन में मिल जाएगी। अब ये कहता है कि देर आर अप्रोक्सीमेटली सतासी सौ टीचर, आठ हजार सात सौ टीचर यहाँ पर लगभग होते हैं जो स्कूल में काम करते हैं। Out of these a large number get turned over every year due to various reason. कई सारे कारणों के अंदर इनमें से बहुत बड़ी संख्या के अंदर हर साल बदल दिए जाते हैं या छोड़ जाते हैं तो नए उनके जगह आ जाते हैं। एग्जैक्ट नंबर जो है वो आपको स्कूल के थ्रू पता चल जाएगा। अब हम बात करते हैं क्या प्रोसेस है इसका। Selection of teachers will be done in three stage. तीन स्टेज के अंदर ये पूरा कार्यक्रम होगा। स्टेज वन में क्या है? स्टेज वन में स्क्रीनिंग एग्जाम है। An online screening test will be conducted 19 and 20 फरवरी। 19 और 20 फरवरी को ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा screening that will arise during the ensuing academic year, इस साल के लिए पोस्टों के लिए। This shall be conducted online by an energy identified by headquarter AWS centrally to ensure uh, uniform quality of teachers in all public school और पब्लिक स्कूल। ये एक एजेंसी के द्वारा करवाया जाएगा जो AWS के थ्रू काम करेगी। और इसमें कहता है कि एक स्कोर कार्ड मिलेगा। Score card will make candidate eligible to appear for the remaining stage of the selection process. इस स्क्रीनिंग एग्जाम जो बच्चे पास करेंगे उनको एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा जिसके बेस के ऊपर डायरेक्ट जहां जहां स्कूलों में वैकेंसी होगी वहां पर आपके लिए वो एलिजिबिलिटी का काम करेगा। Holders of score card who want to improve their scores जिनके पास होल्ड कार्ड है ऑलरेडी वो इम्प्रूव भी कर सकते हैं score. Those desirous of upgrading themselves candidate holding score card of TGT may now want to obtain a card for PGT having acquired additional qualification. ऊपर वाले के लिए वो आप, आप बड़ी पोस्ट के लिए कर सकते हैं भाई। Please note that holding a score card by itself does not entitle a candidate for an appointment as teacher in army public school. ये कहता है कि स्कोर कार्ड होने का मतलब ये नहीं है कि आपको नौकरी मिलेगी ही मिलेगी, वो एक एलिजिबिलिटी कार्ड है, उसके बिना कोई अप्लाई नहीं कर पाएगा। जिनका होगा, जितने कैंडिडेट होंगे उसके आधार पर मेरिट बनेगा। It only render the candidate eligible for stage second and third of the selection process. ये पहली स्टेज पे आपको कार्ड मिलेगा, इसके लिए आप सेकंड और थर्ड स्टेज के लिए एलिजिबल हैं। स्टेज टू में इंटरव्यू होता है। Stated and note to para two above the respective school shall announce the vacancy. कहने का साफ साफ मतलब ये है, इनकी लाइनों पे मत जाइए, मैं बता देता हूँ। पहले स्टेज के ऊपर आपका स्क्रीनिंग होगा जिसमें आपको एक कार्ड मिलेगा। सेकंड स्टेज में इंटरव्यू होगा और जब जब स्कूलों, जिन जिन स्कूलों में जितनी जितनी पोस्ट खाली होंगी वे न्यूज़पेपर के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू अपनी वैकेंसी डिक्लेयर करेंगे और उनके अंदर इन्वाइट किए जाएँगे एप्लीकेशन इन कार्ड होल्डर बच्चों के। आप जाएँगे और आगे इंटरव्यू का आपका प्रोसेस होगा। स्टेज थ्री क्या होगा? स्टेज थ्री है evaluation of teaching skill and computer proficiency. For language teacher written test comprising essay and comprehension of 15 marks which will be held uh, which will be uh, each will be held along the evaluation of teaching skill selection committee may also hold computer proficiency test if uh, they so desire. यानी आगे है इवेल्युएशन ऑफ टीचिंग स्किल का और कंप्यूटर लिटरेसी का। जो लैंग्वेज के टीचर्स हैं उनके लिए कंप्रीहेंशन और कंप्राइजिंग एसे का एग्जाम टेस्ट रखा जाता है ऑब्वियसली, और उसके अलावा अगर कमेटी चाहे तो वो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का टेस्ट भी ले सकती है। उसके बाद हम बात करेंगे स्टेज की। स्टेज दो और तीन जो है वो will be held in tandem under the aegis of board of administration at headquarter command school management. Appointment will be made as per CBSE AWS rule के अकॉर्डिंग अपॉइंटमेंट होगी। इंटरव्यू शैल बी एक for a group of schools cluster and the selected candidate for regular category may be appointed in any of the school in this cluster. और अच्छा, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट के बारे में अगर मैं बात करूँ तो the to qualify for interview and evaluation teaching skill the candidate should have pass the online online screening आपको पास करना पड़ेगा। 19 और 20 फरवरी को आपका ये एग्जाम होना है बहुत सारे सेंटरों पर देश भर में। जनरल गाइडेंस जो है वो आपको आ, मिल जाएगी इसके अंदर। लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट कौन से कौन से सब्जेक्ट में है भाई? पहली बात तो तीनों लेवल पर है, पीजीटी, TGT और PRT, तीनों लेवल के ऊपर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और आगे दिखाएँगे क्वालिफिकेशन की बात मैं करूँ तीनों की, तो पीजीटी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए, जहाँ पचास परसेंट नंबर होने चाहिए भाई, बीएड साथ में होना चाहिए, एग्रीगेट पचास परसेंट आपका होगा। TGT में ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट, बीएड और फिर एग्रीगेट भी आपका। PRT में ग्रेजुएशन में fifty percent, two year diploma हो आपका, इन एलिमेंट्री एजुकेशन या फिर बीएड हो तो भी चल जाएगा, 50% आपका इसमें भी हो, ठीक है। यहाँ पर आपका किसी और प्रकार की कोई क्वालिफिकेशन आपसे नहीं मांगी है, सिंपल आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो, that's all. A post graduate with less than aggregate 50% marks in graduation but aggregate 50% marks in post graduation and also 50% marks in subject applied for, uh, shall also be eligible. अगर किसी कैंडिडेट का ये कहता है a post graduation with less than 50 aggregate 50% marks in graduation but aggregate 50% marks in post graduation and also shall also 50% marks in subject है तो भी वो एलिजिबल है, ठीक है। Detail list of minimum qualification for teacher in army public school annexure 3 में मिल जाएगा आपको। एज की मैं बात करूं तो ये कहता है कि 1 अप्रैल 2021 के अकॉर्डिंग आपकी ये एज यहाँ पर काउंट होगी। उसके अलावा 19 फरवरी को और 20 फरवरी को जो एग्जाम है उसका शेड्यूल आपका आ जाएगा। एग्जाम का मोड आपको दोस्तों ऑनलाइन रहेगा, एमसीक्यू फॉर्मेट में आपके क्वेश्चन आएंगे। और ये कहता है कि पीजीटी, टीआरटी, पीजीटी और TGT candidate who fail in part B, PGT और TGT के कैंडिडेट जो पार्ट बी में, पेपर के पार्ट बी में जो फेल होंगे, पार्ट ए एंड और पार्ट ए में वो पास होंगे, opt to take their score card for PRT। जिन बच्चों का पीजीटी के बच्चे जो हैं और जो TGT के बच्चे हैं वो अपने पेपर के बी पार्ट में अगर वो फेल हो जाते हैं और ए में पास हो जाते हैं तो वो PRT टीचर के लिए अपना स्कोर कार्ड ले सकते हैं, यानी PRT के लिए वो पास मान लिए जाएंगे। Score will be normalise to 100, आपका ये स्कोर का नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस है। There will be negative marking one by four, negative marking one by four है भाई, या जिसको आप लोग वन बाई फोर या टू, जीरो पॉइंट टू फाइव कह सकते हैं, तो ये आपका नेगेटिव मार्किंग है। To qualify the candidate must score minimum, score का, आपको क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम आपके 50% नंबर चाहिए ही चाहिए। एग्जाम फीस दोस्तों 385 है जो नॉन रिफंडेबल आपकी इसमें रहेगी। रजिस्ट्रेशन आप लोग, CBT exam in AWES registration के ऊपर आप लोग, जा सकते हैं इस पोर्टल के ऊपर। कैंडिडेट रजिस्टर करेंगे 7 जनवरी से, 7 जनवरी से 28 जनवरी तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन आपको करना है, need to avail valid mobile number, email ID होना चाहिए, ऑप्शन ओटीपी वगैरह आएंगे। नॉर्मल प्रोसेस है फॉर्म भरने का। फोटोग्राफ सिग्नेचर चाहिए, proof of date of birth चाहिए, सर्टिफिकेट ऑफ एकेडमिक आपका क्वालिफिकेशन चाहिए। मॉक टेस्ट की अगर मैं बात करूं, कैंडिडेट को एक मॉक कैंडिडेट को कुछ मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे ताकि वो फैमिलराइज हो जाएं या वो मतलब उनको वो थोड़ा ईजी हो जाए ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए। तो इसलिए पोर्टल के ऊपर आपको 1 फरवरी से ये भी प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे। एग्जाम सेंटर की अगर मैं बात करूं तो काफी सारे एग्जाम सेंटर पे list of exam centre will be available on the registration portal. A tentative list is also placed as annexure 5। Tentative list है लेकिन अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, कोविड की सिचुएशन भी है उसके अकॉर्डिंग वो दे देंगे।
एग्जाम रिजल्ट जो है वो तीस दिन के बाद डिक्लेयर कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन टाइमलाइन देख लीजिए, रजिस्ट्रेशन जो है वो सात जनवरी से अट्ठाईस जनवरी के बीच आपको करना है। एडमिट कार्ड आपके दस फरवरी के आसपास मिल जाएँगे। एग्जामिनेशन आपका उन्नीस और बीस फरवरी को है भाई, और पब्लिकेशन ऑफ रिजल्ट जो है वो अट्ठाईस फरवरी के आसपास, अट्ठाईस फरवरी 2022 को दे देंगे, यानी आठ दस दिन के बाद एग्जाम के बाद। हाँ यस राइट, क्योंकि जल्दी दे देंगे, इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और बाकी चीज़ें सारी सेम है, बाकी मुझे लगता नहीं कोई ऐसी चीज़ है। हाँ, ये एग्जामिनेशन सेंटर है, इनको आप देख सकते हो अपने आसपास। ये अभी तक तो ले ये टेंटेटिव है ये, लेकिन इनमें से ज़्यादातर मिल जाएँगे। लेकिन कोविड की सिचुएशन देश में चल रही है, हो सकता है उसके हिसाब से कोई एक आधा सेंटर इधर उधर हो जाए, उसकी जानकारी आपको वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। अच्छा, कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, पोस्ट देखिए आप लोग, पीजीटी के लिए, पीजीटी के लिए आपका हाँ, English, Hindi, history, geography, economics, political science, mathematics, physics, chemistry, biology, और उसके अलावा आप देखिए biotech, psychology, commerce, computer science, information, home science, physical education, बहुत सारी है। ऐसी कोई दिक्कत नहीं कि कहाँ पर है कहाँ पर नहीं है। TGT की हम बात करूँ तो TGT में English, Hindi, Sanskrit, social science, math है आपका, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है। TGT लेवल के लिए भी लोगों ने इनको रखा हुआ है। तो ये TGT की पोस्ट आपकी सभी के लिए आप देख सकते हो। PRT के लिए भी आपके लिए पोस्ट है। हाँ, क्वालिफिकेशन आप लोग इधर देख सकते हो, सबके सामने सबकी क्वालिफिकेशन दे रखी है कि किसके लिए, जैसे मान लो इंग्लिश का है तो मास्टर डिग्री इंग्लिश होना चाहिए, हिंदी के लिए पीजीटी हिंदी के लिए एमए हिंदी होना चाहिए, पीजीटी हिस्ट्री के लिए एमए हिस्ट्री होना चाहिए, ज्योग्राफी के लिए आपका मास्टर डिग्री ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स के लिए एमए इकोनॉमिक्स होना चाहिए, पॉलिटिकल साइंस के लिए एमए पॉलिटिकल साइंस और MA public administration, MA political science, और आपका इंटरनेशनल रिलेशंस में एमए हो तो भी चल जाएगा। मैथमेटिक्स के लिए मास्टर इन मैथमेटिक्स होना चाहिए, फिजिक्स के लिए एमएससी फिजिक्स होना चाहिए, केमिस्ट्री के लिए आपका केमिस्ट्री वाला है। तो ये इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और साथ में आपका बीएड तो देखो चाहिएगा ही चाहिएगा भाई, इसमें कोई डाउट नहीं। हाँ, सीटेट वगैरह की कोई दिक्कत नहीं, आराम से फॉर्म भरिए। सीटेट इसके अंदर माफ माना गया क्योंकि इनका अपना स्कोर कार्ड ये देते हैं, ये सीटेट वगैरह को नहीं मानते हैं। तो ये आपका लिए प्रोसेस रहेगा, आसान है। Blue print of question paper, इस तरीका का क्वेश्चन पेपर आपके सामने रहेगा भाई। सेक्शन ए में basic GK, section B current affair, section C professional knowledge आपकी होनी चाहिए। ये तो आपका है सेक्शन वन वाला। पार्ट ए, पार्ट ए की मैं बात करेंगे तो तीन सेक्शन में रखा गया, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। यानी सेक्शन ए में बेसिक जीके है जिसमें 35% आपका रहेगा, अट्ठाईस question from serial number one to twenty eight आपका ये रहेगा, इसमें आप लोग यहाँ देख सकते हैं। सेक्शन बी की मैं बात करूं तो 35% वही है, अट्ठाईस क्वेश्चन फ्रॉम सीरियल नंबर उनतीस से छप्पन तक आपका इसमें रहेगा, current affair, national current affair, state current affair और आपके आसपास की खबरें। और सी में प्रोफेशनल नॉलेज होनी चाहिए आपकी, क्वेश्चन चौबीस क्वेश्चन रहेंगे, सत्तावन से अस्सी तक बी ए टीचिंग वगैरह है, एजुकेशन पॉलिसी है, रूल्स वगैरह है, इंक्लूसिव एजुकेशन वगैरह है। उसके अलावा पार्ट बी जो आपका सब्जेक्ट का है, सबके अपने अपने सब्जेक्ट होते हैं, देख लेना आप एक बार आराम से।
इसमें देख लीजिए आप लोग, सेक्शन ए में सब्जेक्ट स्पेसिफिक बेसिक नॉलेज है आपकी, सेक्शन बी में सब्जेक्ट स्पेसिफिक मॉडरेट आपका रहेगा, फिर आपका हायर रहेगा, फिर आपका हायर लेवल और ज़्यादा रहेगा। तो ये इसमें मुझे लगता नहीं कोई ज़्यादा दिक्कत है, आप लोग आराम से इसको देख सकते हैं। पीजीटी के लिए 120 क्वेश्चन आपके रखे जाएँगे, दो घंटे का समय दे रखा है इसके लिए भी। तो फटाफट आप इनको जाकर देख लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा व्हाट्सएप पर कॉलिंग नंबर है भाई। और ऑल ओवर इंडिया के अंदर स्टडी मटेरियल जाता है कोरियर से। आप लोग चाहे केवीएस की तैयारी कर रहे हैं, एनवीएस की तैयारी कर रहे हैं, डी ट्रिपल एस बी के अंदर जबरदस्त वैकेंसी आ रही है, केवीएस के अंदर वैकेंसी आ रही है, एडब्ल्यूएस के अंदर आ रही है, हर जगह है। फटाफट तैयारी में जुट जाइए। 2022 का साल आपको नौकरी दिला के जाएगा। अच्छी मेहनत करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। धन्यवाद, शुभकामनाएं।